भारत में नौसेना की ताकत अब बहुर पढ़ने वाली हैं जिहाँ भारत में परमाणू हमला करने में सक्षम केफोर बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परिक्षन किया है जिसे नौसेना की स्वदेशी आइनेस अरिहन श्रेनी की परमाणू संचालित पंडूबी पर तैनात किया हो जाएगा देखिए रिपोर्ट केफोर मिसाइल का सफल परिक्षन पंडूबी से दुश्मनों को मार गिराएगी केफोर मिसाइल दुश्मन के रडार पर मिसाइल आसानी से नहीं आती बारत ने दुश्मन को हराने के लिए अपनी सामरिक शमता को बढ़ाते हुए शक्ति शाली केफोर मिसाइल का सफल परिक्षन किया है आंद्रप्रदेश के समुन्दरी तट से दागी गई इस मिसाइल की रेंज 3500 किलोमीटर है और ये पंडूबी से दुश्मनों के ठिकानों को निशाना बनाने में भी सक्षम है इस समरीन मिसाइल को रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानि DRD ने तयार किया है मिसाइल का परिक्षन दिन में समुन्दर के अंदर मौजूद प्लेटपॉर्म से किया गया बताने के फोर पाने के नीचे चलने वाली उन दो स्वदेशी मिसाइलों में से एक है जिने समुन्दरी ताकत बढ़ाने के लिए तयार किया गया है जब किसी मिसाइल के साथ दिशा बताने वाला यंत्र लगा दिया जाता है तो वो बैलिस्टिक मिसाइल बन जाती है ऐसी मिसाइलों में बहुत बड़ी मात्रा में विस्वोटकों को ले जाने की शमता होती है फिलाल भारत के पास प्रत्वी, अगनी और धनुष जैसी बैलिस्टिक मिसाइले हैं लेकिन केव पोर मिसाइल अपनी एक अलग पहचान रखती है